आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट्स जिनका सिलेक्शन AMU में हो गया है, चाहे वो उनका सेलेक्टेड लिस्ट में हो या स्पेशल कैटेगरी लिस्ट में हो या फिर चांस मेमो वाली लिस्ट में हो, बट ये मैं बता दूं कि जो चांस मेमो वाली लिस्ट में जिस, जिस भी कैंडिडेट का नाम है वो समझे कि उनका waiting list में है, और जो सेलेक्टेड लिस्ट में है वो समझे कि उनका सिलेक्शन फाइनली हो गया, उनका AMU में एडमिशन होकर रहेगा। तो अब यूँ समझ गए होंगे, यानी कि जो चांस मेमो में जिस भी कैंडिडेट का है वो waiting में है, और जो स्पेशल कैटेगरी है वो waiting माना नहीं जाता, क्योंकि वो, वो समझे कि हर स्टूडेंट के साथ वो एसोसिएटेड होता है। मतलब जो स्पेशल कैटेगरी है वो, वो waiting list का वो कोई सीन नहीं है। मगर फिर भी यह है कि ऑनलाइन काउंसलिंग होगा, उसमें सभी स्टूडेंट्स को पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, मैं ये ज़रूर फाइनल कहूँगा। चलिए चलते हैं थोड़ा AMU के ऑफिशियल वेबसाइट पे। मैं यहाँ पे ये आपको बताना चाह रहा हूँ कि वैसे स्टूडेंट्स जिनका सिलेक्शन हो गया है और उनका waiting किस टाइप से clear होता है, AMU में waiting कैसे clear होता है उसके बारे में। देखिए मैं यहाँ पे मैं बड़ी, बड़ा सिंपल समझाता हूँ कि होता क्या है। जैसे सबसे पहले जो है ऑनलाइन काउंसलिंग में आपको पार्टिसिपेट करना पड़ता है। अब ऑनलाइन काउंसलिंग में आप पार्टिसिपेट कर लिए, पार्टिसिपेट करने में होता क्या है, बेसिक यही कि पहले आपको आईडी बनाना, आप बनाना होता है। आईडी में आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड के थ्रू अपना एक आईडी बनाएंगे, रजिस्टर का ऑप्शन आएगा। हमने इस पर वीडियो बनाया भी है, आप वीडियो देख लीजिएगा। लेकिन ये कि एक गाइडलाइन अभी आना बाकी है, तो मैं इसलिए थोड़ा वेट कर रहा हूँ, तो उस पर वीडियोज़ आ जाएगी कि कैसे आपको ऑनलाइन काउंसलिंग करना है। और ऑनलाइन काउंसलिंग का लिंक जो है मैंने आपको बता ही दिया कि आपका लिंक कहाँ पे है, और उसके अलावा भी आपको अपडेट मिलती रहेगी, आप बिल्कुल भी मत घबराएं। हालांकि ये कि अगर आप रिजल्ट अपना देखेंगे तो रिजल्ट में ही AMU Online counselling का लिंक मेंशन है, उसी लिंक को डायरेक्ट कॉपी करके डायरेक्ट गूगल पे जाकर पेस्ट कर दीजिए, एकदम से वो ओपन होगा। पर यह कि अभी वो वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि अभी उस वेबसाइट को एक्टिव नहीं किया गया, क्योंकि अभी ऑनलाइन काउंसलिंग स्टार्ट हुआ नहीं है, इस वजह से। हाँ, 16 तारीख से यानी 16 नवंबर से स्टार्ट होंगे तो आपके ऑनलाइन काउंसलिंग भी स्टार्ट हो जाएंगे। अब आते हैं हम डायरेक्ट पॉइंट पे, waiting कैसे clear होता है। स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हो गया, सबसे पहले राउंड वन कह लीजिए, राउंड वन होगा। राउंड वन हमने देखा है आपको कि देखिए तीन राउंड में एटलीस्ट जो है एडमिशन होंगे। तीन राउंड में ये नहीं कि मतलब एक स्टूडेंट को तीन बार मौका मिलेगा, एक स्टूडेंट को एक ही बार मौका मिलेगा। अगर वो एडमिशन ले लिए तो ठीक है, नहीं लिए तो उसको एडमिशन कैंसिल माना जाएगा। वो कैसे, जैसे मान लीजिए किसी स्टूडेंट्स का राउंड वन में नाम आ गया, जो भी कोर्स मिला हो उसका, तो राउंड वन में एटलीस्ट उनको लेना ही पड़ेगा। अगर नहीं लेते हैं तो उनको कैंसिल माना जाएगा, क्योंकि फिर राउंड टू में जो है वो दूसरे कैंडिडेट को मौका दिया जाएगा। इस तरीके से जिस कैंडिडेट का राउंड टू में आ गया उनको राउंड टू में लेना ही पड़ेगा, अगर वो नहीं लेते हैं तो एडमिशन उनका कैंसिल होगा। इस तरीके से राउंड थ्री में भी चलेगा। पर हो देखिए अब यहाँ पे शायद कुछ लोग कन्फ्यूजन हो सकता है सर कि हमारा पेपर ये चाहिए, हमें पेपर कोई और मिल रहा है। तो ये असल जब ऑनलाइन काउंसलिंग करेंगे तो उस time I want to upgrade my branch का एक आइकन होगा, उस पर अगर यस कर देंगे तो आपके मोस्ट प्रोबेबली अगर राउंड वन में सिलेक्शन होता है तो जो आपका चॉइसेस है मोस्ट प्रोबेबली आपके मिल जाए। लेकिन ये डिपेंड करता है कि नंबर ऑफ सीट्स उसमें वैकेंट है नहीं। अब मान लीजिए कोई स्टूडेंट्स ऐसा है पीसीबी पीसीएम का, पीसीबी का डिमांड ज़्यादा है, पीसीएम का कम है, एक, एक बात करें तो पीसीबी में ज़्यादा बच्चे एनरोल करना चाहेंगे, पीसीएम में कम। तो वहाँ पे देखा जाए कि हाँ भाई आपका जो मार्क्स है कितना है एंट्रेंस में, जो आपने मार्क्स ऑब्टेन करा है उसी हिसाब से आपको पीसीबी या पीसीएम मिलेगा। तो इस तरीके से मैंने आपको बताया कि ये ब्रांच का सीन ऐसा होता है। लेकिन अगर हम waiting की बात कर ले तो कैसे clear होता है। देखिए फर्स्ट लिस्ट बन, जैसे ही राउंड वन होगा और राउंड वन में फर्स्ट लिस्ट बनेगा तो फर्स्ट लिस्ट में तो मोस्ट प्रोबेबली मान के चले कि जिस भी स्टूडेंट का सेलेक्टेड लिस्ट में नाम आया उनको फर्स्ट राउंड में, यानी मोस्ट प्रोबेबली उनको फर्स्ट राउंड में दे दिया जाएगा।
अब चलेगा राउंड टू। राउंड टू में क्यों चलेगा वो भी बता रहे हैं। फर्स्ट राउंड में जिस भी कैंडिडेट का नाम आ गया उसमें हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कहीं एडमिशन ले लियो वो एडमिशन ना लेंगे, या बहुत सारा आ जाने के बाद भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता नहीं चल पाता तो वो एडमिशन नहीं लेते हैं, तो वो जो सीट है वो वैकेंट रह जाता है। अब उसी वैकेंट सीट को फुल करने के लिए राउंड टू आएगा। राउंड टू का भी सेम सीन होगा, राउंड टू में भी बच्चे का नाम आएंगे, लेकिन राउंड टू में जिस बंदे का राउंड वन में आ जाएगा उसका राउंड टू में नहीं आएगा, यानी फॉर्म लिस्ट वन में जिस कैंडिडेट का नाम आ जाएगा उसका फॉर्म लिस्ट टू में नहीं आएगा। तो अब इस तरीके से राउंड टू में उनको मौका मिलेगा, वो राउंड टू में एडमिशन लेंगे। लेकिन बहुत सारे उसमें भी ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो राउंड टू में एडमिशन नहीं लेंगे। तो ऐसे में जो है और राउंड टू में अगर वो एडमिशन नहीं लेंगे तो फिर उनका भी एडमिशन कैंसिल माना जाएगा। और इस तरीके से फिर राउंड थ्री आएगा। वो कब आएगा? क्योंकि राउंड टू में जो सीट्स खाली रह जाएंगे अब वो राउंड थ्री में जाकर फुल किया जाएगा। इस तरीके से ऐसा नहीं कि राउंड थ्री तक ही आएगा। इस तरीके से जो है आपका waiting जो clear होगा सेम एज सिटी इस टाइप से ही आपका clear होगा। तो ये round one, round two, round three जो है यही सीन है। मतलब राउंड राउंड वन, हाँ ये है कि राउंड वन में मोस्ट प्रोबेबली सेलेक्टेड लिस्ट का आएगा, राउंड टू में मोस्ट प्रोबेबली आपका सेलेक्टेड जो चांस मेमो कैटेगरी में जिन कैंडिडेट का नाम आया, उस तरीके से राउंड थ्री राउंड फोर भी चांस मेमो को ही मौका मिलेगा। तो ये है AMU में waiting clear होने के चांसेस। इसके बाद हम थोड़ा ये रहा AMU का ऑफिशियल वेबसाइट पे, थोड़ा असल में आज वेबसाइट थोड़ा सा स्लो काम कर रहा है, इसलिए मैं वहाँ पहुँच नहीं पा रहा हूँ। बाकी मैंने AMU का हेल्पलाइन नंबर कम्युनिटी पोस्ट पे पोस्ट कर दिया है, किसी भी स्टूडेंट्स को क्वेरी होता है वो ज़रूर वहाँ कांटेक्ट करें। टुडे नाइन ए एम टू लेकर के फाइव पी एम तक उनके कॉल लग सकते हैं। इसके अलावा फिर भी किसी स्टूडेंट्स को क्वेरी होता है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टा का मैसेज है, इंस्टा ग्रुप, इंस्टाग्राम का लिंक है, मुझे वो मैसेज कर सकते।